आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everybody, so our question, inflated a balloon, एक फुलाए हुए गुब्बारा को, and rub it against your dry hair, अपने ड्राई हेयर से उसे रब करते हैं, and then gently placed it against a wall, the balloon will stick to the wall. तो क्या होगा, जो बैलून हो वो दीवार से चिपक जाएगा। Why is it so? तो हमें बताना है कि ऐसा क्यों होगा। तो देखिए, कोई गुब्बारा इस तरह से मान लीजिए फुला के रखा गया है, देखिए कोई गुब्बारा इस तरह से फुला के रखा गया है, देखिए। तो और अब हम इसे ड्राई हेयर से जब इसे रब करेंगे तो we know, जब भी किसी बॉडी को मान लीजिए जब हम यहाँ पर इसके ड्राई हेयर से जब यहाँ पर जब हम रब करेंगे तो जब भी किसी बॉडी को हेयर से रब करते हैं तो बॉडी चार्ज हो जाती है, आवेशित हो जाती है। एक वस्तु से दूसरे वस्तु में हमारा आवेश ट्रांसफर हो जाता है। जो आवेश होगा वह एक बॉडी से दूसरे वस्तु में ट्रांसफर हो जाएगा, हो जाता है। जब हम दो ऑब्जेक्ट के बीच घर्षण करते हैं तो मान लेते हैं ये हमारा बैलून आवेशित हो गया। जब हम घर्षण करेंगे अपने हेयर से, ड्राई हेयर से, तो यह आवेशित हो जाएगा और मान लेते हैं कि हमारा इस प्रकार से हो जाएगा। देखिए पॉजिटिव चार्ज, इस प्रकार से पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। अब देखिए तो क्या होता है, जब वाल के पास इसे ले जाते हैं, मान लीजिए कि ये हमारा वाल है, जब वाल के पास इसे ले जाते हैं तो ये इस पे निगेटिव चार्ज आ जाता है। देखिए इस पे निगेटिव चार्ज मान लीजिए है, यहाँ पे निगेटिव चार्ज आ जाता है। तो यहाँ देखिए जब दो अपोजिट चार्ज जब रहेगा, जब आमने सामने अपोजिट आए तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट। हेंस देखिए, hence the balloon and the wall require opposite charge so they attract each other, attract each other. तो हमें यही बताना था why it, why is it so. तो देखिए यह यहाँ, यहाँ पर जो चार्ज है वह अपोजिट चार्ज है एक दूसरे के आमने सामने, तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।